दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने YouTube channel Krishna fantasy में। एंड आज हम बात करेंगे रणजी ट्रॉफी के मैच के बारे में, जो कि यहाँ से खेला जाएगा बिहार वर्सेस मणिपुर के बीच। दोस्तों ये मैच आपके इन्वेस्टमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होने वाला है, क्योंकि इस मैच में कुछ ऐसे ट्रंप प्लेयर है जिनका सिलेक्शन जो है वो ना के बराबर है और वही प्लेयर आपको इस मैच में आसानी से विन करवा के देंगे। कौन से वो प्लेयर होने वाले हैं, साथ ही साथ में दोनों टीमों का लास्ट मैच का क्या स्कोर कार्ड रहा है, कौन सा बैट्समैन किस नंबर पे बैटिंग करेगा, सारा मैं आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ बताऊंगा, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। दोस्तों अगर बात करें हमारे टेलीग्राम चैनल के बारे में, तो हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है Krishna Fantasy, आप देख सकते हो। दोस्तों इस मैच की जो फाइनल टीम है वो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, तो आप सभी भाई टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम को ज्वाइन करने का लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पे ही मिलेगी। अगर मैं आपको रिसेंट मैचेस का रिजल्ट भी बताऊँ तो आप देख सकते हो लगातार हमने हर मैचेस में यहाँ पे क्लीन स्वीप ही करा है, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ जाइएगा। दोस्तों अगर आपको सौ रुपये फ्री पेटीएम चाहिए तो देखिए आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा, अगर आप स्पोर्ट्सी ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो स्पोर्ट्सी ऐप आपको सौ रुपये फ्री पेटीएम देता है। तो बस आपको स्पोर्ट्सी ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। स्पोर्ट्सी ऐप को डाउनलोड करने का लिंक आपको इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो लिंक पे क्लिक करके स्पोर्ट्सी ऐप को डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद जब रजिस्टर करो तो वही नंबर डालना जिससे आपका पेटीएम अकाउंट बना हुआ है, तो तुरंत आपके पेटीएम में सौ रुपये फ्री आ जाएंगे। दोस्तों अगर यहाँ से बात करें बिहार की लास्ट मैच के बैटिंग स्कोर कार्ड के बारे में फर्स्ट इनिंग्स की, तो यहाँ से बसुकीनाथ ने ओपन करा था यहाँ से बबूल कुमार के साथ। नाथ ने यहाँ से पाँच रन करे, वहीं बबूल कुमार ने जीरो रन करे। सचिन कुमार आपको नंबर तीन पे दिखेंगे, 75 रन इन्होंने करे थे। विपिन ने यहाँ से 177 रन करे थे। नंबर चार पे आपको दिखेंगे गनी, यहाँ से आपको नंबर पाँच पे दिखेंगे, तैंतालीस रन करे थे। शिवम सिंह आपको नंबर छः पे दिखेंगे, जीरो रन करे थे। आशुतोष रमन आपको नंबर सात पे दिखेंगे, चौबीस रन करे थे। वहीं प्रताप आपको नंबर आठ पे दिखेंगे, पचास रन करे थे। वहीं दोस्तों अगर बिहार के लास्ट मैच के सेकंड इनिंग्स के बैटिंग स्कोर कार्ड के बारे में बात करें तो नाथ ने बाईस रन करे, बबूल कुमार ने इक्यावन करे, सचिन ने एक रन करा, बिपिन सौरभ ने यहाँ से कोई रन नहीं करे, जीरो रन करे थे। गनी ने थर्टी नाइन करे, शिवम ने ग्यारह रन करे, आशुतोष ने जीरो रन करे और प्रताप सिंह ने यहाँ से चौदह रन करे थे। वहीं अगर दोस्तों बिहार के लास्ट मैच के फर्स्ट इनिंग्स के बॉलिंग स्कोर कार्ड के बारे में बात करें तो प्रताप ने यहाँ से छह ओवर डाले थे, कोई विकेट नहीं निकाल पाए। नवाज ने पाँच ओवर में दो विकेट निकाले। वहीं आशुतोष अमन ने चार विकेट निकाले थे, लगभग बारह ओवर बॉलिंग करी थी। बंदे यहाँ से बंशीधर कुमार ने दो विकेट निकाले थे चार ओवर में। वहीं सचिन कुमार ने एक विकेट निकाला, शिवम कुमार ने एक विकेट निकाला था। वहीं दोस्तों अगर बिहार के लास्ट मैच के सेकंड इनिंग्स के बॉलिंग स्कोर कार्ड के बारे में बात करें तो प्रताप ने यहाँ से दो विकेट निकाले, नवाज ने दो विकेट, अमन ने चार विकेट और यहाँ से बंशीधर कुमार ने जीरो विकेट निकाले थे। सचिन कुमार ने यहाँ पे एक विकेट निकाला था।
वहीं दोस्तों अगर मणिपुर के लास्ट मैच के फर्स्ट इनिंग्स के बैटिंग स्कोर कार्ड के बारे में बात करें तो बशीर रहमान और यहाँ से जो है रोनाल्ड आपको ओपन करते हुए नजर आएंगे। बशीर ने इकतीस रन करे थे लास्ट मैच की फर्स्ट इनिंग्स में और यहाँ से रोनाल्ड ने दस रन करे थे। वहीं से यहाँ से केश के बारे में बात करें, नंबर तीन पे आपको नजर आएंगे आठ रन करे, प्रफुल्ल सिंह आपको नंबर चार पे नजर आएंगे, प्रियजोत आपको नंबर पाँच पे और ज्योतिन आपको नंबर छः पे नजर आएंगे। ट्वेंटी फाइव इन्होंने करे, अहमद ने यहाँ से तेरह रन करे, किशन ने यहाँ से सत्ताईस रन करे थे। वहीं दोस्तों मणिपुर के अगर लास्ट मैच के बैक, बैटिंग बैटिंग के सेकंड इनिंग्स के स्कोर कार्ड के बारे में बात करें तो रोनाल्ड ने तेईस करे, विकास ने यहाँ से चौंसठ करे, केश ने यहाँ से केशन ने बावन रन करे थे, बशीर ने पिचहत्तर करे, यहाँ से सिंह ने चौंतीस करे, प्रियजोत सोलह ही रन करे थे। अब दोस्तों आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, ये मैं बार बार जो है फर्स्ट इनिंग्स और सेकंड इनिंग्स क्यों बोल रहा हूँ, तो देखिए आपको काफ़ी भाई तो इस चीज़ को समझ गए होंगे, लेकिन काफ़ी भाई नहीं समझे होंगे। भाई ये जो है टेस्ट मैच है, तो टेस्ट मैच में जो है दोनों ही टीम जो होती है दो दो बार बैटिंग करती है और दो बार ही बॉलिंग करती है। मतलब अगर मणिपुर है, जैसे ये मणिपुर की टीम है तो ये दो बार ही बैटिंग करेगी और दो बार ही बॉलिंग करेगी। अब हाँ, एक बार भी ये बैटिंग कर सकती है। अब उस केस में जैसे मान के चलिए मणिपुर ने पहले बैटिंग करते हुए पाँच सौ रन बना दिए। अब सामने कौन सी टीम है इनके, इनके सामने बिहार का मैच है, तो मणिपुर ने यहाँ से जो है पाँच सौ रन बना दिए। अब बिहार जब खेल रही है तो बिहार जो है सौ रन पे ही ऑल आउट हो गई, ठीक है। तो मणिपुर के पास चार सौ रन एक्स्ट्रा है, लीड है चार सौ रन की, तो वो बिहार को बोलेगी भाई तुम दोबारा बैटिंग कर लो और जो हमारे चार सौ रन है तुम उसको चेस करो। अगर बिहार जो है यहाँ से चार सौ के अंदर दोबारा ऑल आउट हो गई, मतलब चार सौ रन के अंदर फिर सौ रन पे ऑल आउट हो गई, तो मणिपुर जो है इस मैच को एक से एक इनिंग्स में बैटिंग करके ही दो सौ रन से जीत जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ आपने इस चीज़ को अच्छे से समझ लिया होगा। वहीं दोस्तों अगर मणिपुर के लास्ट मैच के बॉलिंग स्कोर कार्ड के बारे में बात करें फर्स्ट इनिंग्स के, तो यहाँ से रेक सिंह ने सोलह ओवर में एक विकेट निकाला, ज्योतिन ने सोलह ओवर में चार विकेट निकाले, विकास ने यहाँ से चार ओवर डाले, कोई विकेट नहीं निकाल पाए। और यहीं विश्वजीत के बारे में बात करें तो एक विकेट निकाले थे, किशन ने भी यहाँ से चार विकेट निकाले, प्रियजोत कोई विकेट नहीं निकाल पाए। वहीं दोस्तों अगर मणिपुर के लास्ट मैच के सेकंड इनिंग्स के बॉलिंग स्कोर कार्ड के बारे में बात करें तो ज्योतिन ने पाँच विकेट निकाले, किशन ने चार विकेट, और यहाँ से बात करें विश्वजीत ने कोई विकेट नहीं निकाल पाए, रेक्स भी कोई विकेट नहीं निकाल पाए, यहाँ से केशन, केशन ने भी कोई विकेट नहीं निकाला, विकास सिंह ने एक विकेट निकाला था। दोस्तों अगर बात करें इस मैच के लिए हमारी फैंटेसी की टीम की, तो उससे पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जो भी भाई नए हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए आपको पता है इस समय आपको लिटरली बता रहा हूँ रात के एक बज चुके हैं और मैच ये सिर्फ मैं आपके लिए कवर कर रहा हूँ क्योंकि इस मैच में कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिनसे जिनको आप देख के अच्छे से टीम बना भी सकते हो। वैसे मैं आपको फाइनल टीम दे ही दूंगा, तो उसके लिए टेलीग्राम पे जुड़ जाना फाइनल टीम के लिए, और उससे पहले यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा यार, ताकि मुझे भी सपोर्ट मिलेगा, मोटिवेशन मिलेगा। उम्मीद करता हूँ आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। देखिए विकेट कीपर में बात करें दोस्तों तो यहाँ से आपके पास सिंह का ऑप्शन है और सौरभ का ऑप्शन है। सौरभ आपको नंबर तीन या नंबर चार पे खेलते हुए नजर आएंगे, वहीं यहाँ से सिंह आपको नंबर पाँच के आसपास बैटिंग करते हुए नजर आएंगे। अब ये दोनों ही जो है अपनी टीम के विकेट कीपर है और विकेट कीपर का एक फ़ायदा ये है कि टेस्ट मैच है तो ये आपको जो है इजीली कम से कम भी मुझे नहीं ना करते हुए भी ना ना करते हुए भी चार कैच तो ये आपको इजीली पकड़ के दे देंगे। अब चार कैच के आप देख लो, एक कैच के आठ पॉइंट देते हैं तो आठ इंटू चार कर लो आप, तो उतने तो आपको ये जो है बिना खेले ही पॉइंट दे देंगे मिनिमम, मैं तो बता रहा हूँ। बाकी और स्टंप वगैरह के भी एक्स्ट्रा पॉइंट होंगे। साथ ही में अगर ये टोटल दोनों इनिंग्स में खेल के पचास रन भी बना देते हो और चार कैच भी पकड़ लेंगे तो आपको इजीली एक अच्छे दोनों जो है पॉइंट दे जाएंगे। तो मैं दोनों को ही अपनी टीम में रख रहा हूँ। बात करें अगर बैटिंग में दोस्तों, यहाँ से जॉरी मुझे नहीं लगता इस मैच में आपको खेलते हुए नजर आएंगे। कुमार आपको ओपन करते हुए नजर आ जाएंगे। यहाँ से गनी आपको मिडिल ऑर्डर में नंबर पाँच छः पे खेलते हुए नजर आएंगे। वहीं मैटन आपको नंबर तीन के आसपास खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि अपने कैप्टन भी है टीम के। वैसे मैंने बैटिंग ऑर्डर आपको सभी प्लेयर का बता ही दिया है अभी कि कौन सा प्लेयर किस नंबर पे बैटिंग करेगा, तो इस चीज़ को ध्यान में रख लीजिएगा। फिलहाल मैं मैटन को अपनी टीम में रख रहा हूँ, यहाँ से कुमार हो जाएंगे और वहीं यहाँ से गनी को मैं लेके जा रहा हूँ दोस्तों। बाकी मैंने जो है हर प्लेयर के बारे में जो है आपको डिटेल के साथ बता ही दिया है, तो अगर आपने स्किप करा है वीडियो को तो थोड़ा सा पीछे करके स्कोर कार्ड देख लेना, आपको पता चल जाएगा कौन सा प्लेयर किस नंबर पे बैटिंग करेगा। ऑलराउंडर में बात करें दोस्तों तो काफ़ी अच्छे जो है यहाँ से पिक होने वाले हैं। सचिन कुमार हो जाएंगे, प्रताप हो जाएंगे, अमर हो जाएंगे और यहाँ से किशन सिंघा हो जाएंगे दोस्तों। किशन तो आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन की भी चॉइस रहेंगे और चारों ही ये जो है आपको मिडिल ऑर्डर में बैटिंग करेंगे। मिडिल ऑर्डर का मतलब है नंबर छः सात आठ के आसपास बैटिंग चारों करने के, चारों करके देंगे, चारों के अंदर काबिलियत है, साथ ही में बॉलिंग भी करके देंगे, तो चारों आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक होने वाले हैं। वहीं अगर दोस्तों बॉलिंग में बात करें तो देखिए यहाँ से राज का मुझे नहीं लगता इस मैच में खेलेंगे, यहाँ से कौन भी नहीं दिखेंगे आपके पास। अगर यहाँ से ऑप्शन के मैं बारे में बात करूँ तो यहाँ से जो है सिंह का ऑप्शन है और नवाज का, दोनों इस मैच के लिए अच्छे ऑप्शन होने वाले हैं, तो मैं दोनों को लेके जा रहा हूँ। कैप्टन वाइस कैप्टन के बारे में बात करें तो देखिए यहाँ से आपके पास दोस्तों मैं फ़िलहाल आपको दो ही ऑप्शन दूंगा, यहाँ से सौरभ का और यहाँ से सिंह का। अब क्यों मैंने आपको इन दोनों का बोला है वो भी बता देता हूँ। देखिए सबसे पहली बात, दोनों विकेट कीपर है और मैंने आपको बताया कि दोनों अगर जो है चार कैच भी एक पकड़ लेगा विकेट कीपर दोनों इनिंग्स में मिला के, जो कि मुझे पता है मिनिमम ये पकड़ ही लेंगे। अब एक कैच के आठ पॉइंट मिलते हैं तो आठ इंटू चार कर लो आप, आपको पता चल जाएगा। सोलह सोलह बत्तीस कर लो, बत्तीस पॉइंट तो आपको ये दोनों बिना खेले ही दे जाएंगे, मतलब सिंगल प्लेयर के ही मैं बता रहा हूँ। अब बत्तीस रन तो इन्होंने मिनिमम दे दिए कैच पकड़ के। अब बत्तीस में अगर इन्होंने दोनों इनिंग्स में पचास रन भी बना दिए तो पचास प्लस तीस आप कर लो, अस्सी, eighty two point eighty two चौके छक्के कुछ मारते हैं तो नाइन्टी पॉइंट ही आपको सेफली मुझे लगता है विकेट कीपर दे जाएंगे। तो एक बेस्ट ऑप्शन होने वाले हैं आपके पास कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। तो फिलहाल मैं सौरभ को कैप्टन कर रहा हूँ, सिंह को एज ए वाइस कैप्टन। दोस्तों अगर बात करें हमारी टीम के प्रीव्यू के बारे में तो फिलहाल ये हमारी टीम का प्रीव्यू आप देख सकते हो। आप इस टीम के साथ अपना कॉन्टेस्ट है वो ज्वाइन कर लीजिएगा। बाकी फाइनल टीम इस मैच की आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी, उसके लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का लिंक आपको वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो लिंक पे क्लिक करके टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। फाइनल टीम आपको इस मैच की टेलीग्राम पे ही मिलेगी। दोस्तों अगर आपको सौ रुपये फ्री पेटीएम चाहिए तो देखिए आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। आप में से काफ़ी भाइयों को पता होगा कि अगर आप स्पोर्ट्सी ऐप को फर्स्ट टाइम डाउनलोड करके रजिस्टर करते हो तो स्पोर्ट्सी ऐप आपको सौ रुपये फ्री पेटीएम देता है। तो बस आपको स्पोर्ट्सी ऐप को डाउनलोड करके रजिस्टर कर लेना है। स्पोर्ट्सी ऐप को डाउनलोड करने का लिंक इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, तो लिंक पे क्लिक करके स्पोर्ट्सी ऐप को डाउनलोड कर लेना। डाउनलोड करने के बाद जब रजिस्टर करो तो वही नंबर डालना जिससे आपका पेटीएम अकाउंट बना हुआ है, तो तुरंत आपके पेटीएम में सौ रुपये फ्री आ जाएंगे। चलिए दोस्तों मिलते हैं मैच टाइम टेलीग्राम चैनल पे। टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा और मैच टाइम एक्टिव रहिएगा।